लोगसबा चुनाओ 2019 में अब सिर्फ दो चर्णों का मद्दान शेश रह गया है। लहाजा सभी राजनीतिक दल अपनी पूरी ताकत से चुनाओ प्रचार करने में जुट गए हैं और इसी कमब में कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांधी आज तीन राजियों में ताबरतो जनसभाओं को संबोधित करते दिखेंगे। राहूल गांधी आज दिल्ली, हर्याना और मध्यप्रदेश के कॉंग्रिस उम्मीदवारों के लिए प्रचार करेंगे। कॉंग्रिस के लिए तीनों जगेों से सीट निकालना चुनाओती पूर्ण रहने वाला है। दिल्ली में कॉंग्रिस भाषपा और आप पार्टी के बीच त्रिकोनी मुकाबला है और छटे चरण के लिए राहूल गांधी अपनी ताकत जोकेंगे आज। दिल्ली, हर्याना और मध्यप्रदेश में ताबरतोड रैलियों को संबोधित करने का आज कारेक्रम है। दिल् दिल्ली, हर्याना और मध्यप्रदेश में ताबरतोड रैलियों को संबोधित करेंगे। दिल्ली के रामनीला मैदान में चुनावी रैलियों को संबोधित करेंगे। दिल्ली के अलावा हर्याना और मध्यप्रदेश में भी ताबरतोड रैलियों को संबोधित करेंगे। लोक्सबा चुनाओ 2019 का दंगल आपको लगातार बता रहें जिसने कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गान्धी आज ताबरतोड रैलियों को संबोधित करेंगे। चटे चरण के लिए राहूल गांधी अपनी ताकत जोगते हुए आज नजर आएंगे दिल्ली हर्याना और मद्यप्रदेश में तावर्ट और रैलियां कॉंग्रेस अध्यक्ष राहूल गांधी की आपको बता रहे हैं 12 माई को चटे चरण में दिल्ली की साथ लोकसबा सीटों पर वोटिंग होनी है और इसी के मद्य नजर दिल्ली में आज चुनावी रैली को संबोधत करेंगे राहूल गांधी लुको मारी इसी का अट्डिल दिल्ली मादी भारी ठाण भांधी जल्ली के रहे हैं थिल्ली का इसी सधीय करेंगे प्याष्यक्ष लोट प्याष्यक्ष बच्में पर दो चेसे घुगकता करेंगे। कि अढयू द वाल है af रहे हैं झाल झाल